उत्तराखंड के मीनस से दो किलो मीटर दूर पाटन के पास एक पिकप के गहरी खाई में गिरने से हिमाचल प्रदेश के शिमला जिला के तीन लोगों की मौत हो गई है हाथसा राजस्व पुलीस क्षेत्र चकराता की तहत शनिवार सुभा करीब साड़े चार बजे हुआ है तीनों मृतक शिमला जिला की नेर्वा तहसील के रहने वाले थे पाटन से गोबर लेकर नेर्वा लोट रहे थे कयास लगाई जा रहे हैं कि चालक को नींद का जोंका आने से ये हाथसा हुआ है क्यूंकि जहां हाथसा हुआ है वहां काफी जगा थी डॉक्टरों की तीम बुलाकर शवों का मौके पर ही पोस्ट मौटम करवाया गया बताने की शिमला जिला के नेर्वा तहसील के तीन लोग सुरजीत उम्र चतिस पुत्र जगत्राम निवासी टिक्री श्याम सिंग उम्र अड़तालिस पुत्र भागमल निवासी धनत और राकेश मंगलेट पुत्र सूरत मंगलेट निवासी हीरा सौन उत्तराखंड के पाटन में गोबर लेने के लिए गए थे शुकरवार को पाटन पहुँचे गोबर लादगर तीनों नेर्वा लोट रहे थे पाटन से कुछी दूर चले थे कि चालक राकेश उम्र 26 पिकप से नियंत्रन खो बैठा और पिकप अनियंत्रित होकर करीब 100 मीटर गहरी खाई में लुड़क गई पिकप टॉंस नदी के किनारे जा पहुँची हादसे का पता ग्रामीनों को चला तो मामले की सूचना राजस्व पुलिस चकारता को दी गई राजस्व अधिकारी मौके पर पहुँचे राजस्व पुलिस SDRF की टीम ने स्थानी ग्रामीनों की मदद से शवों को खाई से निकाल कर सड़क तक पहुँचाया शवों को पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टरों की टीम को मौके पर बुलाया गया तीन लोगों की मौत से नेर्वाक्षेतर में शोक की लहर है हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News Choice of हिमाचल के साथ